हेड एंड शोल्डर पैटर्न्स भी आएंगे, हेड एंड शोल्डर हो गया ना, इसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो कि आप लोगों को नहीं मालूम होंगी। मालूम होने के लिए बस वो पैटर्न्स तो मालूम है कि एक ऐसे प्राइस आया, एक ऐसे गया, फिर एक और नीचे आ गया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे, ये आपका बन गया हेड एंड शोल्डर। ये हेड एंड शोल्डर नहीं है, ये कहाँ पर बनना चाहिए, क्या इसके अंदर वॉल्यूम्स की कंफर्मेशन ली जा सकती है, ये सारी चीज़ें हम लोग कल देखेंगे। तो एक तो ये हो गया कि जब हम कैंडल बाय कैंडल प्राइस को रीड करते हैं, एक एक कैंडल हमको मिलती है। अच्छा, दूसरा प्राइस को रीड करने का क्या सिस्टम होता है कि हम कैंडल्स को नहीं लेंगे, कैंडल्स हमें नहीं चाहिए। यहाँ पर हमें क्या देखनी होती है एक चीज, प्राइस का स्ट्रक्चर। प्राइस स्ट्रक्चर के माध्यम से हम प्राइस की मूवमेंट देखते हैं। अब प्राइस का स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर मान लीजिए कि जैसे ये अपना एक प्राइस है, है ना, इस तरह से मूव कर रहा है, गिर गया, गिरने के बाद प्राइस ये अप साइड या फिर डाउन साइड कर रहा है। इसमें हमें क्या करना होता है, सिंपली ये जो प्राइस आपका डाउन साइड में गिरा है या फिर अप से लेकर के डाउन साइड तक इतना बड़ा इसने मूव दिखाया हम लोगों को। अगर हम लाइन से लेंगे तो दिखेगा हमको जो ट्रेंड है, बेसिक जो ट्रेंड है प्राइस का, वो डाउन ट्रेंड में है। बेसिक ट्रेंड के अलावा लोअर टाइम फ्रेम्स पर जब हम इसको पॉइंट पॉइंट आउट करने की कोशिश करेंगे तो देखिए यहाँ पर हमको क्या दिख रहा है, प्राइस की कुछ मूवमेंट्स आपको नजर आएगी कि प्राइस डाउन साइड की तरफ आने के बाद कंसोलिडेशन का एरिया लीजिए ये वाला हुआ, बहुत से लोग इस चीज को जानते होंगे। अब क्या होगा कि प्राइस या तो हमारा यहाँ से ऊपर की तरफ निकलेगा या तो यहाँ से नीचे की तरफ चला जाएगा, ये दो काम होंगे। आज जो हम एक चीज देखने की कोशिश करेंगे, प्राइस की कैंडल्स के अलावा, मतलब प्राइस कैंडल्स को अगर हम छोड़ दें तो क्या प्राइस स्ट्रक्चर हमारी मदद कर सकता है प्राइस को रीड करने में या नहीं, इसको थोड़ा सा समझने की कोशिश करेंगे अपने लेवल पर। एक तो हो गया हमारे पास कैंडल्स, कैंडल्स का चार्ट। अच्छा, कैंडल्स का चार्ट भी इजी होता है पढ़ना। इसके साथ ही साथ एक तरीका होता है जब हम लाइन charts को यूज करते हैं। अब जब लाइन charts को आपको यूज करना होगा तो क्या है, ये थोड़ा सा और आसान हो जाता है। अगर आपको प्राइस स्ट्रक्चर देखना है, मतलब प्राइस के वेव्स क्या बनी हुई हैं, प्राइस के मूवमेंट्स क्या हैं, तो यहाँ पर हमें कैंडल्स नहीं दिख रही है। अब हम इन लाइंस को मान लीजिए पहले से ड्रॉ लाइन है, हम इसको डिलीट कर देते हैं। हमें क्या देखने से लग रहा है, कैंडल्स नहीं ना। अब इतना ही चार्ट अगर हम ले लें, ए, इतना यहाँ से <clears throat> हमें क्या देखने को मिल रहा है, यहाँ से एक लो है प्राइस का, है ना, और लो के बाद में क्या है, ये अपना हाई है, ये कंसोलिडेशन का एरिया है, ये वाला और ये वाला। सिंपल है, मतलब प्राइस आपका अप से डाउन साइड की तरफ गिरा है, सिर्फ समझना है प्राइस को हमें समझना है, अप से डाउन साइड की तरफ गिर रहा है। इसके बाद में प्राइस में आपका ये एक कंसोलिडेशन का एरिया बन गया। देन क्या हुआ है कि प्राइस हमारा जो डाउन साइड की तरफ गिर रहा था, गिरता गिरा है मार्केट, यहाँ पर कुछ लोगों के एसएल गए हैं और उसके बाद में अगेन प्राइस ने अपना ट्रेंड कंटिन्यू कर दिया। बियरिश कंटिन्यूएशन बोलते हैं इसको। इसके बाद में क्या हुआ कि प्राइस ने एक लो लगाया, अभी लो लगा देने के बाद में देखिए क्या हुआ है, ये फिर से अप ट्रेंड में निकल गया। अच्छा, अप ट्रेंड में निकला है तो ये वाली जो रेंज थी हमारी, क्या इस रेंज की हम कुछ मदद ले सकते हैं? थोड़ा सा हो सकता है कि आपको कॉम्प्लिकेटेड लगे, समझने की कोशिश कीजिएगा। ये आपकी एक रेंज बन गई थी, क्या इस रेंज की हम लोग कुछ मदद ले सकते हैं? जो जिगजैग भी हमने आप लोगों को बताया पहले से। अब देखिए कि ये अपनी एक रेंज है, यहाँ पर एक रेजिस्टेंस पॉइंट है, प्राइस आपका डाउन साइड की तरफ गया था और अगेन देखिए ये अपनी प्राइस की मूवमेंट्स अप साइड की तरफ शिफ्ट हो गई। अभी शिफ्टिंग के बाद से एक आपका ये एरिया बना कंसोलिडेशन का और एक ये एरिया बना। एरिया डिफाइंड हो जाने के बाद प्राइस आपका कुछ इस तरह से अपनी एक रेंज में फंसा था और फिर से ये अपसाइड की तरफ चला गया और अगेन डाउन, फिर से कंसोलिडेशन, फिर अपसाइड की तरफ। ये जो कंसोलिडेट हो रहा है प्राइस, हमें इन वाले एरियाज को पहचानना है। ये वाला है ना, ये वाला कंसोलिडेशन का प्राइस जो है। इसी चीज को आगे देखते हैं। लाइन charts का यूज आप कर सकते हो, थोड़ा सा टफ है देखिए, समझना होगा। मतलब यहाँ पर लाइन charts का यूज लोग इसलिए करते हैं क्योंकि यहाँ पर कैंडल्स आपको नहीं दिखती है, नॉइसेस कम लगेंगे। हम क्या करेंगे, कैंडल्स का यूज करेंगे। नॉलेज होनी चाहिए आपको सभी तरह के charts के बारे में। मान लीजिए हम यहाँ पर जो यूज करेंगे कैंडल चार्ट होगा हमारा। सबसे पहला अपना फॉर्मेशन देखते हैं हम लोग। सबसे फर्स्ट फॉर्मेशन में शुरुआत हम लोग करेंगे आपका बियरिश कंटिन्यूएशन से। बियरिश कंटिन्यूएशन की फॉर्मेशन किस तरह किस तरह की होगी? फर्स्ट है अपना बियरिश कंटिन्यूएशन। अच्छा, बियरिश कंटिन्यूएशन में होता क्या है? बियरिश कंटिन्यूएशन का मतलब कि प्राइस गिर रहा है, कंसोलिडेट, गिर रहा है, कंसोलिडेट, गिर रहा है, कंसोलिडेट, गिर रहा है, कंसोलिडेट। क्या ये जो कंसोलिडेशन के एरियाज होते हैं, इनके माध्यम से हम ये पता लगाने में या फिर ये प्रिडिक्ट कर पाने में कैपेबल हैं कि प्राइस की ये वाली जो मूवमेंट है ये कंटिन्यू रह सकती है या नहीं। अब बेरिश कंटिन्यूएशन में मान लीजिए कि प्राइस आपका एक रेंज में गिर रहा है, ये अगेन थोड़ा सा हाई लो हाई, हमें क्या करना है, ये जो एरियाज हैं इनको जस्ट डिफाइन करना है और अपनी इन रेंजेस को बांधना है। बांधना इन द सेंस कि एक हमने ये पॉइंट ले लिया और एक ये वाला। प्राइस आपका किसी भी एक रेंज से डाउन साइड की तरफ अगर गिर रहा है, कंटिन्यूएशन में है, गिर रहा है, हमें कुछ नहीं करना है, हमें वेट करना है प्राइस के कंसोलिडेट होने का। इस कंडीशन में कि जब आप कैंडल्स को ना पकड़ करके प्राइस की मूवमेंट्स को देख रहे हो, यानी कि charts के पैटर्न को देख रहे हो, है ना, charts के पैटर्न के माध्यम से प्राइस आपको जो डाउन साइड की तरफ गिर रहा हो कंसोलिडेट करने लगा, तो गिरते गिरता हुआ प्राइस जब किसी एक रेंज में अपने आप को कंसोलिडेट करने की कोशिश करे तो इस कंडीशन में क्या होता है, हम यहाँ पर बियरिश मूवमेंट की कंटिन्यूएशन की धारणा अपने मन में लेकर के चलते हैं कि अगर प्राइस हमारा यहाँ से डाउन साइड की तरफ अगर गिरता है तो हम इसके अंदर अपना एक शॉर्ट एंट्री बनाएंगे, यहाँ से यहाँ बियरिश कंटिन्यूएशन। इस चीज को समझिएगा, मतलब प्राइस जिस वेव से गिर रहा है, जो पैटर्न्स चार्ट हमको बना करके दे रहा है। अभी मान लीजिए बियरिश कंटिन्यूएशन का हमको देखना है, तो बियरिश कंटिन्यूएशन का मतलब क्या हुआ कि प्राइस जो डाउन साइड की तरफ गिर रहा है उसने कंसोलिडेट कर दिया है अपने आप को। ये इस चार्ट फॉर्म में भी हो सकता है, चार्ट्स के पैटर्न आपके इस तरह के भी बन सकते हैं जैसा कि यहाँ पर हमने बनाया है। इसके अलावा और कौन-कौन से पैटर्न्स बन सकते हैं आपके चार्ट्स के, मान लीजिए ये, ये, ये एक आपका पैटर्न ये बन सकता है और इससे पहले आपका प्राइस डाउन साइड की तरफ गिर, गिरने के बाद में हमको मालूम है कि प्राइस में हमें कुल मिलाकर कंटिन्यूएशंस देखने हैं, यानी कि बेरिश कंटिन्यूएशंस देखने हैं। तो हम यहाँ पर बैठे हैं मार्केट के अंदर कि अगर प्राइस यहाँ से डाउन साइड की तरफ जाता है ना, तो हम शॉर्ट साइड का अपना एक पोजिशन उसको डेवलप करेंगे, तो बहुत ज्यादा चांसेस होते हैं कि प्राइस आपका डाउन साइड में चला जाएगा, गिर जाएगा। उसके बाद में सेकंड आता है आपका बुलिश कंटिन्यूएशन। अच्छा, बुलिश कंटिन्यूएशन में जस्ट यही वाली फॉर्मेशन अपनी रिपीट हो जाएगी। मान लीजिए bullish continuation, up down up down up down. जो लोज होते हैं ना, ये वाले हमारे जो लोज लो पॉइंट्स होते हैं, ये, ये वाले, और इनके ऊपर ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत होती है। मान लीजिए प्राइस आपका अप ट्रेंड में है, यहाँ से आपकी मार्केट शुरू हुई है और इस रेंज तक कहीं आकर के वो रुक गई है। अब इसके बाद में प्राइस जो आपका कंसोलिडेट किया, कंसोलिडेशन के बाद में प्राइस आपका इस तरह की एक रेंज में अपने आप को उसने डिफाइन कर लिया। अब हमें देखना है कि प्राइस का ये जो मूव अप साइड की तरफ हमको लग रहा था, अब इसको वाकई में अगर अप साइड की तरफ जाना है तो ये क्या कर सकता है कि अपने हाइस को ये ब्रेक कर देगा अगर इसको अप साइड की तरफ जाना है तो, और अगर यहीं से ये रिवर्स्ड होता है तो ये डाउन साइड की तरफ। लेकिन हमको मालूम है कि प्राइस में अगर आप बाई के लिए बैठे हुए तो आपको यही फॉर्मेशन देखिए देखनी है और आपको इसमें बाइंग के ही सिनेरियोज फाइंड करने होते हैं। और अगर आप शॉर्ट के लिए बैठे हो, शॉर्ट के लिए देख रहे हो, तो प्राइस आपका गिरा है, गिरने के बाद में कंसोलिडेट हुआ है, हमें इसमें सिर्फ डाउन साइड के मूवमेंट्स। प्राइस आपका अप साइड की तरफ जा रहा है, अप साइड की तरफ जाने के बाद आपको इसमें अपर रेंज के ब्रेकआउट फाइंड। इस तरह से ये होता है हमारा बियरिश कंटिन्यूएशन पैटर्न और ये होता है अपना बुलिश कंटिन्यूएशन पैटर्न। इसको जस्ट जब आप प्राइस को रीड कर रहे होगे ना, तो उसके साथ ही साथ आपको यहाँ पर देखने की जरूरत पड़ेगी। अब मान लीजिए इस केस में ये ये काम करेगा कोई भी नहीं, इसको जस्ट अपनी ऑब्जर्वेशंस की लिस्ट में आप डालिए। इस केस में अगर प्राइस आपका एक रेंज को डाउन साइड की तरफ अगर अपने किसी रेंज को ब्रेक कर, तो यहाँ पर प्राइस ब्रेकआउट देने से पहले जो अपना स्विंग लगाएगा, मतलब ये ब्रेकआउट, ये डाउन साइड की तरफ, ये स्विंग, फिर से ये डाउन साइड की तरफ एक रिट्रेस, मतलब इस वाली रेंज पर आपका जो ब्रेकआउट है वो हो गया, यहाँ ये ब्रेकआउट हो गया। आप जो कोशिश करना यहाँ पर प्राइजेस में कि इस एक रेंज के नीचे अगर प्राइस जाता है तो ये चला जाएगा, और जो सबसे लेटेस्ट स्विंग होगा उसके ऊपर आप अपने स्टॉप लॉसेस लगा सकते हो। जितना आपका यहाँ पर रिस्क रहे, मान लीजिए ये आपका रिस्क है वन रुपीज का, तो इसके टारगेट के एवज में आप दो रुपए लेकर के चलो, कोई भी टारगेट और स्टॉप लॉस वगैरह मत लगाएगी, जस्ट हम आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए आपको बता रहे हैं। अभी जो करना है सिर्फ ऑब्जर्वेशन करनी है, इन्फॉर्मेशन की ऑब्जर्वेशन करनी है आपको। बेसिकली किसी तरह की किसी भी कैंडल का यूज हम यहाँ पर नहीं करेंगे, प्राइस के पैटर्न्स को देखना है। असेंडिंग पैटर्न होता है ना, बुलिश वेज होते हैं, बियरिश वेज होते हैं, ट्रिपल बॉटम होता है, इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर होता है, सिमेट्रिकल ट्रायंगल्स होते हैं। ये सारे पैटर्न्स होते हैं कि जब हम प्राइजेस की, प्राइजेस में बिना किसी कैंडल्स के माध्यम से, बिना किसी कैंडल की हेल्प के हम सिर्फ और सिर्फ प्राइस के पैटर्न्स को ही पकड़ करके क्या हम प्राइस को प्रिडिक्ट कर पा रहे हैं या फिर नहीं कर, हमें जस्ट ये चीज देखनी है। यहाँ पर साथ ही साथ आप ये भी देख लीजिएगा कि प्राइस अगर आपका किसी एक रेंज के नीचे निकल गया, किसी एक रेंज को अगर इसने ब्रेकआउट कर दिया, तो वहां पर वापस वो किस दिशा में नहीं जाना चाहिए कि जो आपका लेटेस्ट स्विंग लगा होगा, जहां पर इसको नहीं जाना। सेम कहानी अपनी इसकी भी बनेगी कि जैसे जैसे आपका प्राइस ये ट्रायंगल का शेप लेता चला जाएगा। अक्सर ऐसा होता है कि प्राइस जब एक रेंज में, रेंज में फंसा है ना, तो इस तरह से करते हुए प्राइस अपना शेप लेता चला जाएगा। अभी इसको हम लोग का समय रहेगा तो इसको चार्ट पर भी देखेंगे। प्राइस अपना एक शेप लेता हुआ चला जाएगा। अभी शेप लेगा ना तो किसी एक दिशा में इसके अंदर आना चाहिए, मूवमेंट होना चाहिए। जैसे मान लीजिए ये है ना, इसमें एक प्राइस सिकुड़ता चला जाएगा, आप इसकी जो रेंज है वो थिन होती चली जाएंगे, और थिन रेंज के बाद में जिस भी एक रेंज में आपका प्राइस निकलेगा, हमें उस दिशा की तरफ इसके अंदर अपने ट्रेड्स एग्जीक्यूट करने होंगे। और लेटेस्ट जो स्विंग होगा यहाँ पर हमें अपना स्टॉप लॉस लगाना है, रेंज के बाहर आपका एंट्री होगी और अप साइड की तरफ पे आपके टारगेट्स होंगे। ये तो हो गया सबसे पहला, सबसे बेसिक है ये बुलिश कंटिन्यूएशन और बेरिश कंटिन्यूएशन। अच्छा, एक होता है कि यहाँ पर तो क्या है कि ये कंटिन्यूएशन हो, ये कंटिन्यूएशन हो गया, बुलिश कंटिन्यूएशन, बेरिश कंटिन्यूएशन। इसके साथ ही साथ एक आता है आपका, जब हम लोग बोलते हैं कि बुलिश रिवर्सल या फिर बेयरिश रिवर्सल, प्राइस जब एक माध्यम से मान लीजिए गिर रहा हो, गिरते गिरते में इसके अंदर रिवर्सल्स आ जाए, उस केस में हम क्या करेंगे? ऐसा तो है नहीं कि प्राइस ने अप साइड की तरफ ब्रेकआउट दे दिया तो हम उसको बाई ही कर लेंगे सीधे। किसी भी एक स्टॉक में हम बैठे हैं तो उसके अंदर जब chart patterns के थ्रू हम काम कर रहे हैं तो एक व्यू हमारा होना चाहिए कि टाटा स्टील के अंदर आज हम बाई के लिए बैठे हैं या फिर हम शॉर्ट करने के लिए बैठे हैं। अगर आप बाई करने के लिए बैठे हो तो यहाँ पर आपको देखना है कि प्राइस आपका सपोर्ट पर है या फिर रेजिस्टेंस पर है। सिंपली ये और ज्यादा अपना काम करेगा। मान लीजिए कि हम बुलिश कंटिन्यूएशन के ऊपर काम कर रहे हैं तो बुलिश कंटिन्यूएशन किस तरह से होगा, आपने डब्ल्यू पैटर्न्स पढ़े होंगे, ये बहुत बेसिक है, मतलब Price Action में ये बहुत बेसिक है। तो प्राइस आपका डाउन साइड की तरफ गिर रहा है, ये वाली जो रेंज आपकी ड्रॉ हुई है ये आपके लिए एज अ सपोर्ट काम करे, और ये जो हाई है ये एक रेजिस्टेंस की तरह है। प्राइस आपका गिरा है। अभी टाटा स्टील में अगर आप बाइंग व्यू के लिए बैठे हुए हो तो प्राइस आपका कहीं पर भी कंसोलिडेट नहीं होना चाहिए। कि हायर टाइम फ्रेम पर किस तरह से हम सपोर्ट और रेजिस्टेंस को फाइंड करते हैं हायर टाइम फ्रेम के ऊपर। अच्छा, सपोर्ट और रेजिस्टेंस को फाइंड कर लेने के बाद में प्राइस के कंसोलिडेट होने की भी अपनी जगह होगी। कहीं पर भी अगर प्राइस आपका कंसोलिडेट हो रहा है किसी भी जगह पर तो हम उसको इनवैलिड माने। अब मान लीजिए कि आपका ये चार्ट है, ये यूएसडीटी का रनिंग चार्ट है। यहाँ पर कुछ एक रेंज अपनी पहले से ड्रॉ थी, ये देखिए ये रेंज हमारी अपने पहले से, अब ये हाई है हमारा सेकेंड ऑफ अक्टूबर का हाई। यहाँ पर अगर प्राइस को बुलिश कंटिन्यूएशंस दिखानी है, प्राइस आपका अप साइड में देखिए गया है, है ना, यहाँ से ये अप साइड की तरफ गया है और प्राइस ने अपने एक रेजिस्टेंस को ब्रेक किया है। ब्रेक कर देने के बाद में अगर वाकई में प्राइस को अप साइड की तरफ जाना है तो यहाँ पर क्या होगा, बुलिश कंटिन्यूएशंस आपको दिखाए जाएंगे, और अगर गिर जाना है तो यहीं से आपको बियरिश रिवर्सल्स दिखेंगे। लोअर टाइम फ्रेम पर हम चलेंगे और देखेंगे कि क्या फॉर्मेशन हमको यहाँ पर नजर आते हैं। जैसे 15 मिनट्स का चार्ट है, टोटली यहाँ से अपना ये दिन स्टार्ट हो और हम इसको देख रहे हैं कि प्राइस ने हमको पूरे दिन में एक अप ट्रेंड शो किया है। अप ट्रेंड शो कर देने के बाद में जिस एक पैटर्न की हम लोग अभी बात कर रहे थे कि रेंज थिन होती चली जाएंगी, ये देखिए यहाँ तक अपनी रेंज आई और एक रेंज ये और ये इसकी रेंज बन गई। मान लीजिए हम इस रेड वाली लाइन को डिलीट, तो अपनी ये बनी रेंज। सेम यही तो चीज हम लोग पढ़ रहे हैं अभी। प्राइजेस की जो रेंज है वो अपनी थिन होती चली गई। अभी इसको हम 5 मिनट्स में ले आते हैं तो और ज्यादा आपको साफ दिखाई पड़ेगा। ये देखिए, और मॉर्निंग से जो हम लोगों को प्राइस दिख रहा है वो दिख रहा है अप ट्रेंड में, यानी कि बुलिश फॉर्म में। और बुलिश फॉर्मेशंस के बाद में प्राइसेस की रेंज हो गई है थिन। आपको मालूम है अपनी रेंज थिन हो जाने के बाद में यहाँ से अब हम प्राइस के अंदर देख रहे हैं अपवर्ड मूव, अप साइड के मूव। यहाँ से अगर प्राइस आपका अप साइड में निकलता है तो फिर से देखिएगा कि बड़ी बड़ी कैंडल्स आपको नजर आएंगी। अगर डाउन साइड की तरफ गिर जाएगा हम इसको इनवैलिड मानेंगे। कुल मिलाकर जो यहाँ पर अभी हम लोगों ने देखा कि बुलिश कंटिन्यूएशन का इतना एग्जाम्पल था, इसके साथ ही साथ अब आ जाते हैं हम लोग बुलिश रिवर्सल्स और बियरिश रिवर्सल्स के ऊपर। तो बुलिश रिवर्सल और बियरिश रिवर्सल्स के लिए वापस अपने बोर्ड पर चलते हैं। लो हाई लो हाई, एक तो ये हो गया। अब इसमें क्या है, डबल बॉटम भी आते हैं, इसमें आपका डबल बॉटम आएगा, ट्रिपल बॉटम आएगा। तो ये क्या हमारा सिंगल है, ये जस्ट हम इसको बुलिश रिवर्सल्स की तरह यूज करेंगे। डब्ल्यू पैटर्न्स को बोला जाता है कि प्राइस आपका एक सपोर्ट लेवल पर आ जाने के बाद में, एक सपोर्ट पर आ जाने के बाद में हमको क्या दिखाएगा कि यहाँ से अप साइड के मूव, डाउन से अप साइड के मूव में कंडीशन सिर्फ एक है कि लो ब्रेक नहीं होना चाहिए। लो टूट गया तो चांस थोड़ा, चांसेस 50-50 हो जाते हैं अगर लो टूट गया। अब यहाँ पर जो हमारा लो है, अगर सेम लो ही लगा रहा है यहाँ पर, मतलब लो नहीं टूटा, प्राइस यहाँ डाउन साइड की तरफ आया तो है बट लो ब्रेक नहीं किया और अप साइड की तरफ चला गया और इसने अपना हाई ब्रेक कर दिया। एक्चुअली यही होता है बुलिश रिवर्सल। प्राइस गिरते गिरते अपने ट्रेंड को रिवर्स मार देता है। ये रिवर्स आएगा गारंटी नहीं है, लेकिन इस रिवर्सल के आने के पहले के कुछ सिम्टम्स हैं जो कि Price Action में बहुत सारे ट्रेडर्स ने इसके ऊपर बुक्स भी लिखी हैं। ये कोई मेरा पैटर्न नहीं है, इसके ऊपर बहुत सारी बुक्स लिखी गई हैं, काफ़ी सारे लोगों ने इसके ऊपर ब्लॉगिंग कर रखी है ना, काफ़ी सारे लोगों का एक्सपीरियंस है। ऐसा माना जाता है कि प्राइस अपना एक कोई रेंज ब्रेक करने से पहले कुछ इस तरह के सिम्टम दिखाती है। अच्छा, हम लोगों को करना क्या होता है कि अगर हमें ये पहले से मालूम हो कि प्राइस में किसी एक ट्रेंड को कंटिन्यू करने से पहले प्राइसेस के सिम्टम्स क्या-क्या हो सकते हैं। सिम्टम्स, हमारा लो ब्रेक नहीं होना चाहिए, एक हाई लगेगा, वापस से प्राइस में लो और ये लो मेरा सेफ हो जाना चाहिए। अब अगर प्राइस को फिर से गिरना है तो ये क्या करेगा, मान लीजिए अगर इसको नीचे गिरना होगा तो मेरा ये जो पॉइंट है लो हाई लो, अगर ऊपर इसको नहीं जाना ऊपर की दिशा में तो ये क्या करेगा, हाई को प्रोटेक्ट करते हुए ये डाउन साइड की तरफ, और फिर से हो सकता है कि अपनी इसी रेंज से ये नीचे की तरफ गिर जाए। दो बार प्राइस अपनी एक रेंज, ये वाली रेंज डिफाइन कर देने के बाद अपनी इस रेंज पर दो बार आया है और दोनों ही बार में इसने सपोर्ट ब्रेक कर लिया, और उसके बाद में अगर ये प्राइस अपना हाई ब्रेक करता है तो क्या हो सकता है। ये कुछ सिम्टम्स हैं जो कि आपको पकड़ने हैं। एक तो ये बन गया, अब इसके साथ ही साथ कौन सा आता है, हाई लगता है, लो हाई और लो, फिर से लो ब्रेक नहीं हुआ और इसने अपना हाई ब्रेक कर दिया। ये वाले जो पॉइंट्स हमें ये देखना कि प्राइस में जब बुलिश के अपना ये जो ट्रेंड है, इससे पहले कि कुछ इस तरह की हरकतें होंगी जिसके ऊपर आपको थोड़ा सा ध्यान देना होगा। कुछ ये तीन पॉइंट्स हैं, मतलब एक लो, लो के बाद में एक हाई, और जब प्राइस डाउन साइड की तरफ आता है तो इसका लो नहीं टूटेगा और प्राइस अप साइड की तरफ जाएगा और अपर रेंज जैसे ब्रेक करेगा। कोशिश हम करते हैं कि जो प्राइसेस में हम अपनी एंट्री लें, सेम मेथड के अकॉर्डिंग अगर हम प्राइस में अपनी एंट्री लें तो ये वाली जो रेंज है हमारी फर्स्ट वाली रेंज, ये हमारा अपना एंट्री का प्लेस बने, एंट्री की जगह बने। एंट्री हमारी होगी इस वाले पॉइंट पर। स्टॉप लॉस जो हम इसके अंदर लगाएंगे, जस्ट ये वाला जो मेरा लो लगा हुआ है ना, ये वाला लो के नीचे मेरा इसे, और अब हम यहाँ से कोशिश करेंगे प्राइस को बाई करने अपर रेंज में अप साइड की तरफ। बेसिकली जो काम यहाँ पर लोग करते हैं वो ये वाला जो पॉइंट होता है ना, प्राइस ने डाउन साइड की तरफ, मतलब एक सपोर्ट पे आने से पहले अप साइड में जो अपना एक स्विंग बनाया होगा उसको भी एज अ टारगेट लेके चल सकते हैं, या फिर अपनी इस रेंज के ब्रेकआउट होने का भी वेट कर सकते हैं। ये तो बात हो गई आपकी बुलिश कंटिन्यूएशन की। अभी बियरिश कंटिन्यूएशन में भी सेम ऐसा ही है, समझ लेते हैं इसको एक बार फिर से हम लोग। बियरिश कंटिन्यूएशन में जस्ट क्या होता है, अपोजिट, बिल्कुल इसका अपोजिट, लो मतलब ये हाई अपना हो गया, हाई के बाद में लो हाई। अब जैसे यहाँ पर अपना लो नहीं टूटा था, वैसे यहाँ पर क्या होगा कि अपना हाई नहीं टूटना चाहिए। हाई टूटने से पहले पहले अगर आपका ये लो चला जाता है, ये वाला जो लो पॉइंट है, अगर हमारा ये लो निकल गया तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, बियरिश रिवर्स। आगे चलकर जब हम लोग कैंडल्स पर उतरेंगे ना तो बहुत ये जो पैटर्न्स हम आपको बता रहे हैं बहुत मदद करेंगे आपकी। थोड़ा सा हो सकता है ये बोरिंग लगे लेकिन काम का है, ध्यान से देखिएगा, समझने की कोशिश कीजिएगा, पूरी तरह से इसको समझने की कोशिश। हमारा ये वाला जो लो पॉइंट, ये लो जैसे ही टूटेगा, हम लोग यहाँ पर कोशिश करेंगे कि ये वाला पॉइंट अपना एंट्री का पॉइंट बने और अप साइड में थोड़ा सा यहाँ पर हम अपना स्टॉप लॉस काउंट कर लें टारगेट्स के लिए। आप इसको देखने की कोशिश कीजिएगा, अपने charts के ऊपर इसको थोड़ा सा ऑब्जर्वेशन की लिस्ट में लाइए और प्राइस को देखने की कोशिश करिए, चार्ट मार्किंग करके chart patterns. तो कुल मिलाकर अभी कितने हो गए अपने पास पैटर्न जो भी हमने आपको बताया यहाँ पे चार, मतलब एक bullish continuation, bearish continuation, bullish reversal और बेयरिश रिवर्सल। ये बहुत बेसिक है। अब हम लोग चलते हैं, नेक्स्ट होगा आपका असेंडिंग ट्रायंगल और डिसेंडिंग ट्रायंगल। असेंडिंग ट्रायंगल क्या होता है, डिसेंडिंग ट्रायंगल क्या होता है। अच्छा, असेंडिंग ट्रायंगल होगा अपना जो बुलिश कंटिन्यूएशन, मतलब प्राइस अप साइड की तरफ जा रहा है और अप साइड में जाते जाते प्राइस आपका डाउन साइड में निकल गया। बहुत अच्छी चीज है। देखिए, एक अपने अपनी तो एक तो रेंज हो गई, है ना। अभी यहाँ पर क्या है कि किसी भी टाइम फ्रेम पर रूबी, आप किसी भी टाइम फ्रेम पर इसको वॉच कर सकते हैं, higher time frame, lower time frame, five minutes, fifteen minutes, one hour, thirty hour. जब हम chart patterns को पढ़ते हैं तो फिर वहां पर टाइम का कोई ऐसा लिमिटेशन नहीं होती, आप किसी भी टाइम फ्रेम को यूज कर सकते हो, किसी भी टाइम फ्रेम जब आप chart patterns को रीड करेंगे तो। एक आपका ये हाई लगा, हाई के बाद में low high low high low high low high, फिर से देख high low high low high, समझ पा रहे हैं? मतलब जो लोज हैं हमारे और जो हाईज हैं ये दोनों ही प्रोटेक्टेड होंगे। एक रेजिस्टेंस से टकरा जाने के बाद में प्राइस आपको कुछ इस तरह के मूवमेंट्स दिखाने की कोशिश करेगा कि प्राइस अब यहाँ से नीचे गया या नीचे चला जाएगा, कुछ ये फील होगा आपको। यहाँ पर जब आप माइन्यूट मार्किंग करोगे, बहुत अच्छी तरह से जब इसको प्राइस को रीड करने की कोशिश करोगे लोअर टाइम फ्रेम पर, तो आपको क्या लगेगा ना, ये देखिए ये जो हम बता रहे हैं ना ये आइडियल कंडीशन है। जब आप रियल charts के ऊपर प्रैक्टिस करोगे तो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड होगा, कॉम्प्लिकेटेड इन द सेंस कि यहाँ पर आपको कभी-कभी किसी विक का सामना भी करना पड़ सकता है या बॉडी का भी साम-, सामना कर, करना पड़ सकता है। प्रैक्टिस बहुत मांगता है ये, ये वाला मेथड अपना ट्रेड करने के लिए। अब जो हाईज हैं हमारे, ये वाले हाईज आपके प्रोटेक्ट होते हुए नजर आएंगे आपको, जो लोज हैं ये प्रोटेक्ट होते हुए नजर आएंगे। ट्रायंगल का मतलब क्या हुआ कि पूरी तरह से आपको यहाँ पर जो आपको फॉर्मेशंस है ना, ये एक ट्रायंगल शेप में मिलेंगे। ट्रायंगल शेप का मतलब सभी लोगों को मालूम होगा, एक ये और दूसरा ये और तीसरा ये अपना ट्रायंगल शेप होता है ना, सिंपल लैंग्वेज में हम समझा रहे हैं आपको। ये ट्रायंगल होता है ना, हम इसको हटा देंगे, इस वाली लाइन को, इस वाली रेंज को हमने हटा दिया। क्यों? ये जो आपका प्राइस आ रहा है ये ट्रायंगल है, ये जो प्राइस आपका आ रहा है ये एक ट्रायंगल है। हम इसको और आगे की तरफ मिला, ये हो गया ट्रायंगल। प्राइस हाइज और लोज दोनों को ही प्रोटेक्ट करते हुए चल रहा है। हमें क्या चाहिए, ये आपके लिए है असेंडिंग ट्रायंगल, है ना, अभी क्लियर हो जाएगा। ये है आपका असेंडिंग ट्रायंगल कि प्राइस आपका एक इसने हाई लगाया, हाई के बाद में प्राइस आपका एक ट्रायंगल शेप में आने लगा। अच्छा, जब ये ट्रायंगल शेप में आता है ना तो ये समझ लीजिएगा कि यहाँ पर कोई हड़बड़ी नहीं करनी है आपको, पूरी पूरे इत्मीनान के साथ बैठिए। बहुत बार ऐसा होता है कि प्राइस आपका निकलेगा ना तो एक स्पीड में निकल जाता है, आपको एंट्री तक नहीं देगा, बहुत स्पीड में अपसाइड की तरफ वो भागेगा असेंडिंग करते हुए। अच्छा, अब यहाँ पर आपको करना क्या है कि पूरी तरह से आपको वेट करना है। वेट करिए कि प्राइस हमारा ये अपसाइड की तरफ निकले और ये जो आपका बुलिशनेस का जो मूवमेंट है इसको कंटिन्यू करे। तो यहाँ पर प्राइस अपसाइड की तरफ गया, कंसोलिडेट करेगा और जब ये वापस से अपना ट्रेंड कंटिन्यू करेगा आपको उसका वेट करना, वेट कीजिए और प्राइस यहाँ से जैसे ही अपसाइड की तरफ निकलता है, लेटेस्ट जो आपका सबसे स्विंग बना होगा वो स्टॉप लॉस होगा। रेंज के बाहर आप अपनी एंट्री लोगे और ब्रेकआउट एक्चुअली यहाँ पर क्या होते हैं कि दो दो ब्रेकआउट्स होते हैं, दो ब्रेकआउट्स इन द सेंस कि एक तो अपनी इस रेंज का जो हाई होगा जहां से प्राइस सबसे पहली बार गिरा था वो एक रेजिस्टेंस का काम करेगा, और दूसरा जो आपका रेजिस्टेंस का सबसे बड़ा काम करेगा वो होती है ये वाली रेंज। इन दोनों ही ब्रेकआउट्स को आपको कैच करना, क्योंकि प्राइस जब किसी भी रेंज को ब्रेकआउट करती है, इसमें वॉल्यूम्स की भी कंफर्मेशन होती हैं, वो हम आपको आगे की तरफ बताएंगे। अभी सिर्फ प्राइस को देखिएगा। जब प्राइस आपका बाहर की दिशा में निकला, बहुत बार होता है कि क्या होता है, फेल्ड ब्रेकआउट हो जाता है, उसको भी देखेंगे कि फेल्ड ब्रेकआउट से हम किस तरह से बचेंगे। एक एक पॉइंट्स को भी क्लियर करते हुए चलते हैं। अब प्राइस यहाँ से आपका रेंज का बाहर की दिशा में निकल गया ना, तो अब मैं क्या चाहिए कि अप साइड की तरफ आप अपनी एंट्री लोगे और यहाँ नीचे की रेंज में आपका ऐसा ये एंट्री और अप साइड की तरफ आपके टारगेट। ये हो गया असेंडिंग ट्रायंगल। अब आ जाते हैं अपने डिसेंडिंग ट्रायंगल में, हाई भी प्रोटेक्टेड। अब ये अप साइड की तरफ निकल जाए तो हम इसको नहीं मानेंगे। High protected, low protected, high protected, समझ रहे हैं? इस चीज को देखना होगा। ये जो जितने डॉट्स निकल के आ रहे हैं हम लोगों के, ये डॉट ही इंपॉर्टेंट, आपको डॉट्स को मिलाना है लेकर के, ऐसे लेकर के ये होती है फॉर्म। जिस तरह से यहाँ पर हम लोगों ने देखा था असेंडिंग में कि प्राइस इस रेंज को अगर ब्रेक करके हमारा अप साइड की तरफ निकलता है तो प्राइस के अंदर कंटिन्यूएशन आएंगी आपकी बुलिशनेस। प्राइस यहाँ से अगर डाउन साइड की तरफ निकल गया तो प्राइस के अंदर कॉन्फर्मेशन आएंगी बियरिशनेस। इस वाली फॉर्मेशन में हमें बेसिकली क्या देखना होता है, ध्यान रखना होता है, ट्रायंगल्स, ट्रायंगल्स फॉर्म होने चाहिए। ये आपका हो गया असेंडिंग ट्रायंगल और ये हो गया डिसेंडिंग ट्रायंगल्स। ये मान के चलिएगा कि जब शुरुआत में हमने इनकी प्रैक्टिस करनी स्टार्ट की थी तो एक एक फॉर्मेशन की प्रैक्टिस हमने और बैचमेट थे जितने भी हम लोगों के, ये मतलब इतनी ज्यादा हम लोगों की इंफॉर्मेशन ने हेल्प की थी बहुत, मतलब एक एक फॉर्मेशन का ये मान के चलेगा एक एक हजार charts के ऊपर उनकी प्रैक्टिस रही है। हमने खुद भी जो अपनी प्रैक्टिस की इंफॉर्मेशन के ऊपर बहुत सारी प्रैक्टिस की, बहुत प्रैक्टिस। अभी भी जब हम कोई चार्ट देखते हैं तो उसके ऊपर आप ये मान के चलेगा कि कैंडल्स तो चलिए बाद में हायर टाइम फ्रेम पर जो हमने अपनी एनालिसिस करनी स्टार्ट की या फिर लोअर टाइम फ्रेम पर कैंडल्स को जो हमने पकड़ना शुरू किया हमने बाद में, शुरुआत में जो प्राइस एक्शंस के अंदर जो सबसे पहले हमारी एंट्री हुई ना, वो इन फॉर्मेशंस को लेकर, कैंडल्स को बिना रीड किए हुए क्या कैंडल्स के माध्यम से हम प्राइस के एक्शंस को एक्चुअली इन्हीं को शुरुआत में हम इन्हीं को रीड करते हैं प्राइस एक्शंस को समझने के लिए। कैंडल्स को लेते हैं कि बड़े से छोटे पर चलते हैं ना। सबसे पहले क्या हुआ, हम लोगों का एरिया थोड़ा सा बड़ा, शुरुआत में क्या है कि हम लोगों का एरिया थोड़ा सा बड़ा रहा, उसके बाद में थोड़ा सा छोटा हुआ, फिर और छोटा हो गया, फिर और छोटा हो गया, और अभी शुरुआत में क्या कि हमने अपनी इन फॉर्मेशंस को ध्यान में रखा, chart patterns हो गए, उसके बाद में कैंडल्स के कुछ पैटर्न्स को हमने ध्यान में रखा, फिर उन कैंडल्स में से कुछ अपने मतलब फिक्स्ड कर लिए कुछ पैटर्न्स हमने कि अभी हमें इतना सारा काम नहीं करना है, अब इतना भी हमें काम कर, नहीं करना, हम कम काम करेंगे। तो हमने अपने कुछ फॉर्मेशंस को फिक्स्ड कर लिया और अभी और भी ज्यादा फिक्स्ड फॉर्मेशंस अपने पास हैं। स्टॉक सिलेक्शंस के ढेर सारे मेथड थे, बहुत कम मेथड है, बहुत सारी फॉर्मेशंस थी, बहुत कम फॉर्मेशन। तो इसका मतलब ये नहीं कि आप शुरुआत में ही बहुत कम पर चले आएंगे, आपको शुरुआत यहीं से करनी होगी, उसके बाद में step by step, step by step, step by step तब यहाँ तक आप आओ। तो अभी जो हम लोग देख रहे हैं प्राइस को, वो सिंपली आपके जो फॉर्मेशंस है ना उसके माध्यम से ही हम लोग करने की कोशिश कर रहे हैं कि सबसे पहले हम फॉर्मेशंस देखेंगे, प्राइस एक्शंस के बेसिक्स को देखेंगे, उसके बाद में कैंडल्स पर हम मूव करेंगे। कब हम मूव कर जाएंगे कैंडल्स के ऊपर आपको पता भी नहीं चलेगा, लेकिन जब जिस दिन से हम कैंडल्स पढ़ना शुरू करेंगे ना, उससे पहले ये मान के चलिएगा कि जितनी चीज़ें अभी तक हमने आपको बताई हैं उसको लेकर के अगर आपने प्रैक्टिस कर रखी है, आपके मन में अगर वो सारी फॉर्मेशंस, वो सारी ऑब्जर्वेशंस, वो सारी चीज़ें जो भी तक हमने आपको बताई हैं, अगर आपके दिमाग में वो हैं, बहुत ज़्यादा हेल्प कर जाएंगे आगे की क्लासेस, बहुत ईजी लगेंगी आपको। तो जस्ट फॉर टाइम पास इस वजह से ये मत देखिए, इसको अपने दिमाग के कहीं किसी कोने में रख लीजिए छुपा करके, बहुत मदद करती हैं। ये किसी की अपनी ऑब्जर्वेशंस हैं, उस ऑब्जर्वेशन को कोई इंसान कहीं पर अपने किसी बुक में लिख करके चला गया, बाद में बाद के जो ट्रेडर्स हैं उन्होंने क्या देखा कि चलिए अच्छा कोई असेंडिंग ट्रायंगल नाम से कोई चीज़ है, बहुत सालों पहले कोई लिख करके गया था, चलिए काम करते हैं उसके ऊपर। उसने काम किया तो उसको बहुत काम की चीजें लगी, तो उसने दो चार चीजें और इसके अंदर ऐड कर, हमने क्या ऐड कर दिया, हमने इसके अंदर अपनी वॉल्यूम्स की कंफर्मेशन को ऐड कर लिया, मेरे लिए तो और भी अच्छी हो गई है। बहुत से लोग हैं इसके अंदर क्या ऐड कर देते हैं आपको मालूम है, डिजिट्स में, सॉरी देखिए ना हम भूल गए, डब्ल्यू डी गैन, इन्हीं असेंडिंग और डिसेंडिंग ट्रायंगल्स के अंदर उन्होंने डब्ल्यू डी गैन के लेवल्स को ऐड कर दिए और ज्यादा उनको कारगर लग गई वो सारी चीजें। तो ये सब काम करती हैं, इसीलिए ये कई सा, मतलब कई सालों से अभी तक ये जिंदा है, लोग इसके ऊपर काम कर रहे हैं। बहुत सारे ट्रेडर्स हैं जो सिर्फ आपके ट्रायंगल्स के ही ऊपर काम करते हैं। तो इसको बहुत मतलब ऐसा नहीं है कि अंडर एस्टिमेट नहीं कर देना है, ये उतना ही आपका यूजफुल है जितना कि आप उसको प्राइस एक्शन को समझने के लिए किसी एक एलिमेंट की जरूरत हमको पड़ती है। ये बहुत आपकी मदद करेंगे समझने की कोशिश करें। और जितनी आसानी से जितने कम समय में हम आपको एक फॉर्मेशन समझा दे रहे हैं ना, एक्चुअली प्रैक्टिस करने के लिए आपको उससे 20 गुना ज़्यादा समय लगेगा। 20 गुना भी मैंने बहुत कम बोल दिया, बहुत समय लगेगा प्रैक्टिस। आगे की तरफ बढ़ते हैं, भी काफ़ी सारी फॉर्मेशन और सारी फॉर्मेशन आज कंप्लीट होंगी भी नहीं, आधी फॉर्मेशन हम आज पढ़ेंगे और आधी फॉर्मेशन पढ़ेंगे कल। तो अभी दो फॉर्मेशन अपने पास बची हैं, एक तो डबल बॉटम है और उसके बाद में डबल टॉप। अच्छा, डबल बॉटम डबल टॉप में बताने को तो सभी लोग बताते हैं, एक्चुअली हम इसका यूज कैसे करेंगे। यहाँ पर भी अगर हम डिसेंडिंग ट्रायंगल या असेंडिंग ट्रायंगल को देख रहे हैं तो कहीं पर भी इनका यूज नहीं कर लेंगे, आसमान पर बन रही है कि कहीं पर भी बन रही है, मतलब मेरा रेजिस्टेंस है ना ही सपोर्ट है, मार्केट जहां उसने मन चाहा असेंडिंग डिसेंडिंग कर दिया और हम उसको मार करके बैठ गए, नहीं है, ये इनवैलिड है, आप फेल हो जाओगे। विदाउट वॉल्यूम आप इसका यूज करोगे आप फेल हो जाओगे। हमें नहीं यूज करना है इसका, विदाउट वॉल्यूम यूज नहीं करना है हमको। हमारी फॉर्मेशंस ट्रायंगल्स के जो फॉर्मेशंस हो गए, आगे आगे चल करके जितने पैटर्न्स हम आपको बताएंगे chart patterns, वो भी उनको कहीं पर भी नहीं देख लेना है। देखना कहां पर है, हायर टाइम फ्रेम की रेंज के पास में देखना है, विथ वॉल्यूम कंफर्मेशन से देखना है। अभी तीन स्टेप्स होंगे, अभी हम लोग फर्स्ट स्टेज पर हैं, बिल्कुल धीरे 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 आगे बढ़ जाएंगे। बहुत सारी चीजें भी पढ़ने के लिए बची हैं अपने। चलिए आगे बढ़ते हैं, डबल बॉटम पर आते हैं।
हम जिस एक इंपॉर्टेंट पॉइंट की आप, आपसे हम बात कर रहे हैं, इंपॉर्टेंट रेंज की, उसको हम एक बार आपको दिखा देते हैं। अब ये हायर टाइम फ्रेम हो गया अपना, ये रेंज हमने काफ़ी पहले ड्रॉ कर दी, ये वाली और ये ब्लू वाली लाइन। मेरे लिए मेरा इंपॉर्टेंट रेंज क्या है हायर टाइम फ्रेम की, मेरे लिए इंपॉर्टेंट रेंज है तीन रेंज मेरे लिए इंपॉर्टेंट रेंज। हमको हमारी फॉर्मेशंस की एक्सरसाइज जो करनी है अपनी रेंज के पास में, हायर टाइम फ्रेम पर हम देख रहे हैं तो ये जो रेजिस्टेंस है ना, जिस एक रेजिस्टेंस को अभी हम लोगों ने मार्क करके काम किया था थोड़ा सा, ये रेंज मेरे लिए इंपॉर्टेंट है। अभी जो हमको प्राइस एक्शंस देखने अपनी इस वाली रेंज के पास में देखनी, क्या हम लोअर टाइम फ्रेम पर आ रहे हैं तो हमको यहाँ पर कुछ फॉर्मेशंस नजर आ रहे हैं या नहीं नजर आ रहे हैं, देखते हैं, इसको हम डिलीट कर देते हैं, है ना। रेजिस्टेंस के पास में ही और सपोर्ट्स के पास में ही आपको चाहिए। हमें यहाँ पर क्या नजर आ रहा है, अभी जो हमने पढ़ा था ना बुलिश कंटिन्यूएशंस, यहाँ पर आपको बुलिश कंटिन्यूएशंस नजर आएंगे कि प्राइस अपसाइड की तरफ गया है और अपसाइड की तरफ जाने से पहले, मतलब ये बीच वाली रेंजेस में नहीं, यहाँ नहीं चाहिए हमको, हमें चाहिए इस वाली रेंज पर। रेंज का मतलब ये 2761 जो हमने पहले से ड्रॉ कर रखी, हमें इसके पास अपनी रेंजेस चाहिए, इसके पास अपनी फॉर्मेशंस चाहिए। हम क्या करेंगे, इनको मार्क कर लेंगे। अभी अगर इनकी रेंजेस थिन होती चली गई हम तब देखेंगे इसको। फिलहाल इतना ये नहीं गिरेगी, मे बी चांस है कि इसके पहले प्राइस अपसाइड की तरफ ब्रेकआउट हो जाएगा, अगर इसको होना है तो, और नहीं होना तो ये नीचे गिर जाएगा। लेकिन हम एक व्यू अपना बना करके बैठेंगे कि प्राइस को अगर जाना तो ऊपर जाएगा, ऊपर जाएगा तो हम इसकी, इसके आगे की एक्टिविटी की ऑब्जर्वेशन अपनी स्टार्ट करेंगे। ये इंपॉर्टेंट प्लेसेस हो गई जिस प्लेस की हम आपसे बात कर रहे हैं। तो बीच में इन बिटवीन कहीं नहीं देख लेना है, ये वाली जो रेंज है ना हमें यहाँ पर देखना है। यहाँ प्राइस आपका डाउन साइड की तरफ आया। इसके बाद है bearish continuation, sorry bullish reversals, supports पर हमको चाहिए। दो फॉर्मेशन अभी और हैं, पहले जल्दी से उसको देख लेते हैं। सबसे पहले ये आपकी डबल बॉटम। अच्छा, डबल बॉटम में क्या होता है, सबसे पहला तो सपोर्ट। डबल बॉटम का मतलब प्राइस आपका एक बार आया, इसको हम नहीं मानेंगे, ये मेरा फर्स्ट बॉटम और सेकंड बॉटम नहीं है, ये फर्स्ट पॉइंट है कि जो प्राइस वहां पर आया तो उसने कंफर्म किया आपके सपोर्ट के पास में कि ये सपोर्ट है, ये एक सपोर्ट बन सकता है। डबल बॉटम का मतलब हम इसको दो बार चांस देंगे कि दूसरी बार में भी अगर प्राइस डाउन साइड की तरफ नहीं आया और अपने रेजिस्टेंस को अगर इसने ब्रेक कर दिया तो हम यहाँ पर अपनी एक्टिविटी आगे की रख सकते हैं। डाउन साइड की तरफ प्राइस आपका आया, अप साइड की तरफ चला गया। देखिए अगर इसको ब्रेक करना होगा ना तो यहाँ से नीचे चला जाएगा, नहीं गया, यहीं तक इसका लो था, ये आगे बढ़ गया, लेकिन रेजिस्टेंस भी ब्रेक नहीं कर रहा है, ऊपर गया। ये बना आपका सेकेंड बॉटम। अब अगर इसको गिरना ना तो ये नीचे की तरफ गिर जाएगा, नहीं तो ये वापस से ऊपर की तरफ क्या करने जा रहा है, ओके, यहां से फिर ये अगर, अगर इसने अपना रेजिस्टेंस ब्रेक कर दिया तो मे बी चांस है कि प्राइस यहाँ से आपका अपवर्ड मूव हो जाएगा। दो इंपॉर्टेंट चीजें हम फिर से बोलेंगे आपको, जो अभी तक आप पढ़ते आए, डबल बॉटम, डबल टॉप या व्हाटएवर, उनकी अपनी बनने की एक जगह होती है। विदाउट वॉल्यूम कंफर्मेशन आप किसी भी पैटर्न्स को ये नहीं बोल सकते कि प्राइस के जो ब्रेकआउट्स हुए हैं, वॉल्यूम के साथ भी मार्केट आपको ट्रैप करती है। हमेशा ऐसा नहीं कि वॉल्यूम की कंफर्मेशन ले ली और आप सक्सेसफुल ही हो गए, वॉल्यूम आएगी उसके बाद भी आप ट्रैप हो जाओगे, ट्रैप होने के जो चांसेस होंगे वो कम हो जाएंगे। दो चीजें सबसे ज्यादा सबसे इंपॉर्टेंट है कि आपके फॉर्मेशन ड्रॉ होने का आपका लेवल प्री डिफाइंड होना चाहिए। दूसरा, वॉल्यूम कंफर्मेशन। ये दो पॉइंट्स आपके और इसके अंदर ऐड करने होंगे आपको। प्राइस आपका हायर टाइम फ्रेम के सपोर्ट्स पर आकर के ही ये हरकत दिखाया गया और उसके बावजूद भी अपने सपोर्ट्स को ब्रेक ना करते हुए सपोर्ट पर दो बार उसने सपोर्ट लिया और इसके बाद में अगर आप साइड की तरफ रेंज को ये ब्रेकआउट कर देगा, आप यहाँ से क्या कर सकते हो, अपनी एंट्री की फॉर्मेशन डिफाइन कर सकते हो। नीचे आपके स्टॉप लॉसेस, मूव आपका डबल बॉटम, समझने की कोशिश करिए इसको। उसके बाद में डबल टॉप, टॉप में क्या है, सिंपल, मतलब इसका जस्ट अपोजिट ही हो जाएगा हमारा हाई लो। अब ये जो फर्स्ट वाला लगा है ना, ये मेरा फर्स्ट बॉटम नहीं है। आप कहिए कि यहाँ डबल बॉटम की हम बात कर रहे हैं और जब हम बॉटम्स देखते हैं तो यहाँ पर हमको तीन दिखाई पड़ रहे हैं, एक दो तीन। हाँ, ये फर्स्ट वाला मेरा टेस्ट के लिए था, सपोर्ट पर ये बना या नहीं बना, हाँ ठीक है बना। अब इसके बाद के जो दो बॉटम्स आएंगे हम उनको देखेंगे, तो फर्स्ट मेरा आया ये और सेकंड आया ये, है ना, ये हुआ डबल बॉटम। उसी तरह से डबल टॉप, ये फर्स्ट वाला जो यहाँ पर बना ये काउंट नहीं करेंगे हम, इसके बाद से काउंटिंग स्टार्ट करेंगे अपनी। लो हाई नहीं टूटा, प्राइस डाउन साइड की तरफ आया, नीचे भी नहीं गया, फिर ये अप साइड की तरफ निकला, जाने दीजिए हाई। अब ये अगर नीचे निकलता तो हमारा मूवमेंट यहाँ पर स्टार्ट होगा। टोटल कितनी फॉर्मेशंस हो गई आज आपके पास, आठ फॉर्मेशंस। नोट कर लीजिएगा सभी लोग। सबसे फर्स्ट थी बुलिश कंटिन्यूएशन, सेकंड थी बेरिश कंटिन्यूएशन, थर्ड थी बुलिश रिवर्सल और सेकंड वाइस वर्सा उसका बेरिश रिवर्सल। उसके बाद में असेंडिंग ट्रायंगल आपको बताया और डिसेंडिंग ट्रायंगल बताया, डबल बॉटम और डबल टॉप। तो कुल मिलाकर कितनी हो गई, चार चार आठ फॉर्मेशंस हो गई chart patterns. बहुत बहुत प्रैक्टिस मांगेगा ये फॉर्मेशन से, बहुत प्रैक्टिस। आपने देखा होगा बहुत से लोग इन फॉर्मेशंस को प्रिंट आउट निकलवा करके अपने डेस्क पर चिपका लेते हैं। बहुत हेल्प करती हैं ये फॉर्मेशंस, बहुत हेल्प करती हैं अगर इनका सही यूजेस आपको आ गए। और ये यूजेस कैसे इस समय के साथ साथ आपको आएंगे। ट्रैप होने से अपने आप को बचा लेना है पूरी तरह से, पूरी तरह से बचाइए। और जितने इत्मीनान के साथ आप सीखोगे, जितनी अच्छी तरह से अपनी स्टडी को होल्ड करोगे, उतना ही आपके लिए अच्छा रहेगा। ये हड़बड़ी में कोई कुछ नहीं सीख पाएगा। अगर आप ये जल्दबाजी में या फिर बहुत धीमे धीमे हो रहा है या बहुत लेट हो रहा है, हम जो सीखने आए थे वो तो हो ही नहीं रहा, सीख ही नहीं रहे, डबल टॉप डबल बॉटम ये सब क्या है, ये बेसिक है, आपको देखना होगा, है ना, ज़रूर देखना होगा इसको। अगर आपको ये सब आता है, आप एडवांस्ड हो, आपको ये सब कुछ आता है, तो यहाँ पर हम सिर्फ आप ही को नहीं देख रहे हैं, आपके साथ आपके और भी मेंबर्स हैं, क्लासमेट्स हैं, हम सबको लेकर के साथ में चल रहे हैं। अगर आपको आता है तो आप रिवाइज करिए, नहीं आता तो सीखिए, करना है बस, है ना, ज़रूर करना है, सब लोगों को करना है। इस चीज़ का ज़रूर सभी लोग ध्यान रखेंगे। जो आठ फॉर्मेशन हैं इसकी प्रैक्टिस, मार्केट तो चलिए चलिए क्लोज है, और बैक टेस्ट आप कर सकते हो इसका। जो रनिंग मार्केट चली, मान लीजिए करेंसी की मार्केट चल रही है, तो रनिंग मार्केट के ऊपर आप काम कर सकते हो, काम इन द सेंस प्रैक्टिस कर सकते हो अपनी, तो ज़रूर इसको देखिए। स्टडी का जो प्रोसेस है अपना वो ऐसा ही रहेगा, बहुत धीमे धीमे, बहुत धीमे धीमे हम लोग आगे बढ़ेंगे।
ओके, दूसरी चीज़, अच्छा एक इंपॉर्टेंट चीज़ है अपनी, आप कैंडल्स में देखो इसको। अच्छा, पेशेंस में बहुत सारे लोग पेशेंस में क्या गलतियां क्या करते हैं कि हमें मालूम है, हमने आपको बताया ना कि डबल बॉटम या फिर डबल टॉप, आपकी जो प्रैक्टिस है, जो हम आपसे बोल रहे हैं अनुभव करने की कोशिश करिए। दूसरी चीज़, पेशेंस अपने अंदर रखना है। अगर आप किसी एक फॉर्मेशन के बारे में जानते हैं तो उस फॉर्मेशन को पूरी तरह से ड्रॉ होने की कोशिश, मतलब ड्रॉ होने दीजिए। नहीं हो रही है, मार्केट भाग जा रही है, भागने दीजिए। हम वेट करेंगे अपनी फॉर्मेशन की ड्रॉ होने का, जिसको हमने बहुत बार प्रैक्टिस किया है। डबल बॉटम, मान लीजिए कि आपने डबल बॉटम की बहुत प्रैक्टिस की, डबल बुलिश, डबल बॉटम, आपका डबल टॉप, इसकी हमने बहुत बहुत प्रैक्टिस की है। अब आप बैठो किसी स्टॉक में डबल बॉटम के लिए चार स्टॉक, पांच स्टॉक, छह स्टॉक, सात स्टॉक निकल गए, बन ही नहीं रहा। अब हम क्या करें? वेट करिए, बनने दीजिए, आपको वेट करना होगा। और ये जो वेट नहीं कर पाने वाली क्यूरोसिटी, ये बहुत नुकसान पहुंचाती है। पेशेंस रखना होगा। अगर आपको ट्रेड एग्जीक्यूट करना है तो पूरी तरह से अपनी फॉर्मेशन को ड्रॉ होने दीजिए कि प्राइस यार यहाँ से ऊपर जा रहा है, ये ऊपर निकल ही जाएगा, चलो कोई बात नहीं, यहाँ से हम मार देते हैं ऑर्डर। गलत बात, प्राइस यहाँ से देखो नीचे आ रहा है, अब ये नीचे चला ही जाएगा, मतलब ब्रेक हुआ नहीं है, पहले से ही मन में आपने बना करके रख ली, खुद ही सोच लिया आप, मतलब आपकी अलग ही मार्केट चल रही है, मार्केट यहाँ से गिर ही जाएगा, देख लीजिएगा गिर जाएगा, जरूर गिर जाएगा, हम शॉर्ट कर देते हैं, यहीं से ढाई सौ क्वान्टिटी आपने शॉर्ट कर दी, वो रिवर्स हो गई, असल गया। आप पैनिक सिचुएशन में आप निकल जाओगे, आपको मालूम है जब मार्केट बंद हो जाएगी तो आपको लगेगा अरे यार यही तो हमने सीखा था, डबल बॉटम डबल टॉप और असेंडिंग डिसेंडिंग। जब मार्केट चल रही होती तो हम कुछ नहीं कर पाते, मार्केट बंद हो जाती तो सब कुछ सामने आ जाता है मेरे। इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, पूरे पेशेंस के साथ फॉर्मेशन हमने आपको बता दी, प्रैक्टिस अब आपको करनी है, इसकी प्रैक्टिस करिए। कल आठ फॉर्मेशन हम आपको और बताएंगे, आज आठ हो गई, आठ कल होगी। आठ में क्या हो गया होगा आपका, देखिए बुलिश वेज है और बियरिश वेज, ऐसे करते हुए आपका उसमें मतलब हेड एंड शोल्डर पैटर्न्स भी आएंगे। हेड एंड शोल्डर हो गया ना, इसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो कि आप लोगों को नहीं मालूम होंगी। मालूम होने के लिए बस वो पैटर्न्स तो मालूम है कि एक ऐसे प्राइस आया, एक ऐसे गया, फिर एक और नीचे आ गया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे, ये आपका बन गया हेड एंड शोल्डर। ये हेड एंड शोल्डर नहीं है, ये कहाँ पर बनना चाहिए, क्या इसके अंदर वॉल्यूम्स की कंफर्मेशन ली जा सकती है, ये सारी चीज़ें हम लोग कल देखेंगे। अभी जो चीज़ हमने आपको बताई है उस चीज़ की प्रैक्टिस करिए। मार्केट क्लोज है और हम लोग कल मिलेंगे। अच्छा, कल हम लोग क्या क्या काम करेंगे, थोड़ा सा जल्दी वो होगा।